नमस्ते विद्यार्थी मित्रों, तक्ससिला विद्याले हलवद आप सवनू आर्दिक स्वागत करे छे, तोरण अग्यार संस्क्रूत विषय मां आजे आपने च्वाथू पद्य, दशकम धर्म लक्षणम, धर्मना दस लक्षणों छे, पद्य विषय अभ्यास करीशू, संस्रू सहित्य मां जे बिये प्रकारे सहित्य विपाजी थेलू छे स्रूती अने स्वृती, तो एना आधारे जे स्रूती नो एक आसे अपरिवर्तन सिल तर्म सहित्य छे, अने स्रूती सास्त्र ना विदानों छे, ये सार्व कालेक अने सार्व भोमिग वाय छे, एमा उपदेस्वाम आवेली बाबतों छे केरक सम्माई प्रमाणेक देस प्रमाणेके परिसिती प्रमाणे एनो प्रभाव जोवा मडे छे तो आथी जे बिजो विभाजित केल पाग छे स्मृती सास्त्र एना विधानों पन अलग-अलग होय सके छे एले कणाखरा विधानों छे दरेक देस्मा काडमा उप्योगी थता नासी तो एना अधारे खास्तो धर्मना जे दस लक्षणों छे ए दस लक्षणों मानो धर्मना मानस माटे उप्योगी छे एवा लक्षणों छे एवा दस लक्षणों पद्यमा आपेला छे एले आ दसे लक्षणोंनी सम्मज मले एनू महत्व समझा एन तेनू स्वरूप दर्शन थैसके ए माटेना पद्यों आमा मुकेला छे संस्रूत नू तार्मिक शाहितिय स्रूती औने स्मुरूती एम बे रिते विभाजित थैलू छे आमा थी जे स्रूती शास्त्र ना विदानों सार्व काली कने सार्व बोमिक वाई छे जरे स्मुरूती शास्त्र मा उपदेसेली विगत वपर देस काल के परिस्तितिनों प्रभाव जोवा मावे छे आ कारणे स्मुरूती शास्त्र ना विदानों क्यारेक एक बिजार करता जुदा पहाण होई छे आम छता स्मुरूती शास्त्र ना मुटा भागना वच्चनों कायमे रिते दरेक देसमा और दरेक कालमा उप्योगी थाय तेवा वह चे आ पाठना सिर्षक तरीके आपवाम आयवेलो स्लोक पन आवोज छे आ स्लोक मा धर्मना दस लक्षणों न उपदेस छे आ लक्षणों एवा छे के तेना उपर कोई काल विशेस के देस विशेस नी असर पड़ी सके तेम न थी आ रिते आ दर्मना 10 लक्षणों छेवटे तो मानाव दर्मना लक्षणों बनी रहे छे। 10 पद्यों पन साथे मुखवाम आविया छे आ पद्यों संसु साहित्याना जुदा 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 ग्रंथों माथी लेवाम आविया छे M ने ए विशेष्टा छे कि संसुरू साहित्याना अनिक ग्रंथों मापन ते प्रसंगों पात रिते उद्धूत थता रहिया छे एटले खास्तो आ बदा ग्रंथो मा विजा सहीतिय मा पन आ प्रकारे एनी विश्यस्ता जुवा मड़े चे ए उजागर करवा माटे जा दस श्लोकों मुखेला चे बदा पद्य अच्छे अनुष्टुपे तुरूती शमादमस्तेयम सवचमिंद्रिय निग्रह देर्विद्या सत्यम क्रोधो दशकम धर्मलक्षणम दम पछी या सब्द छे अस्तेयम या संधी चुटी पड़े चे दम पछी अस्तेयम निचे जे एनी बाजुमा जे सब्द छे सवचम प्लस इंद्रिय निग्रह त्या पण संधी ये प्रमाण यलग बड़े चे बिजी लिटी माजे बिजी पंक्ती माजे सत्यम क्रोधो छे सत्यम प्लस इंद्रिय निग्रह त्या विद्या सत्यम अक्रोधो दसकम धर्म लक्षणम पासांतर समझिये द्रुती ही द्रुती नो अर्थ ताई दिरज पेलाज आश लोक मा दर्मना जे 10 लक्षणों छे 10 लक्षणों नो परिचे करावे अचे द्रुती ये लेके दिरज जे मानस सुखमा ने दुखमा केने तेरिय वानवाई दिरज नाफर मिठावाई संतो सनु बवेज ते मानस सुखी रहे चेले द्रुती नो अर्थ ताई दिरज शमा एडले के माफी आपी देवी कोई पन मानस आपड़ा उपर अपकार करियो वाएक तो एनो विरोधन करता पन तेने माफ करी देवो माफी आपी ये पन तर्मना लक्षन मानु एक छे त्यार पची जे दम अचे यहांसे दम हो एडले के प्रहत्न पुर्वक इंद्रिय परनो काबु दमन दमनो पासांतर दमन लखी सको क बोली सको दमन एडले के मन उपर नो काबू अथ्व तो प्रेत्न पुर्वा इन्द्रिय पर नो काबू ठंडी चे के तढ़को चे के वगेरे दुखोनो सहन करवा माटे आपणे सारेरी दित्रिते सक्षम बनिये तो एना अर्थ माँ छे दमन मन पर नो काबू अथ्वा तो दमनू दमन अस्तेयम एतले के चोरी न करवी अनियनू के बीजा व्यक्तियोनू दन लेवु ने पण मन्थी एमा खोटी लालज पण न राखवी मन्मा जो मन्मा पण जड़ा आम्थी लालज आवी जाए तो लालज आवे तेने पण या लक्षणों मा चोरी तरीके गणावेल छे केवे पारकानू खोटी रिते बीजानू दन चोरी लेवु पड़ावी लेवु तो एने चोरी केवे पण अमा मन्थी तमारा मन्मा कदाज एना प्रत्य चोरवानी जो लालज पण आवी जाए तो एने पण चोरी करवी एवा लक्षणों मा गणावेल छेले अस्तेयम एनो अर्थ थाई चोरी न करवी त्यार पछी छे सवचम एडलेके सुद्धी त्यार पछी छे इंद्रिय निग्रह एडलेके आपड़ी जे इंद्रियो छे नाने इंद्रिय पाँच आख कान नाक जीबत वचा तो वगेरेने काबु मा राखवी इंद्रियो पर विजे मेड़वो एथव तो इंद्रियो ने काबु मा राखवी एने केवाय इंद्रिय निग्रह त्यार पछी विजी लिटी मा पेलो सब्दाच छे धी धी नो अर्थ थाई बुद्धी बुद्धी केवी अविजोए दस्मा दोल मा अपने श्लोक आविज्यो तो ये श्लोक आम्याज मुकेलो छे सात्वीक बुद्धी वाड़े ये पार्स जे प्रवरूती ने निवरूती कर्तवे ने अर्थ कर्तवे जाने छे त्यानी ते बुद्धी सात्वीक छे तो बुद्धी छे जे सास्त्र वगेरेके तत्व गणान प्राप्त करावे छे तो एवी सात्वीक पाववाले बुद्धी जरूरी छे त्यार पची चे विध्या यहात अत्मग्नान पोताने आमा जाखी करीयने पोते विध्यावान बने अत्मग्नानी बने एपन जरूरी छे सत्यम सम्पूर्ण ग्नाने गरोध גם क्रोध उतंथवानु कारण वाय गुष्वे उस स्या मकरण वाय और गुष्वे प्रस्ट प्राप्त करेओ वह उसमाption कमी सम्पूर्णे है 10 मामा आपड़े पाठाव तो चक्सूसमान अंधहेव आखो वाड़ो ओवा चता आधलो छे क्रोधी मानस चे किम कर्तविया मुट बनी जाए चे पूते न करवाना कारियो करी बेसे चे ले अ क्रोधो क्रोधनो ओभा क्रोध उत्पन थायवी परिसिती ओवा चताई क्रोध क् नै दसकम धर्म लक्षणम धर्मना आ 10 लक्षणों छे खरेकर आ प्रमाने धर्मनों 10 प्रकानों स्वरूब छे अने जे मानस चे धर्मना 10 लक्षणों ने सारी रिते जाने से समझे छे तेनू पालन करे छे ते वो परम गतिने प्राप्त करे छे सिदु बासांत पेला श्लोक नू दृती दिरज, क्षमा, दमन, चोरीन करवी, शुद्धी, इंद्रियने काबुमा राखवी, बुद्धी, विद्या, सत्य, अने क्रोधनों अभाव, धर्मना आ दस लक्षणों छेर। बुद्धी, विद्या, सत्य, अने क्रोधनों अभाव, आ दस धर्मना लक्षणों छेर। आदसे दस लक्षणों ने समझावता जे स्लोकों आपेला छे, पेलो स्लोक छे त्रूती ही, त्रूती नोर्थ थाए, धिरज, दिरज लक्षणने आदारे स्लोक आपेलों छे। त्रूती नाम सुखे दुखे, यया नापनोती विक्रियां, ताम बजे सदा प्राग्नों यही चेत गती मात्मन संदी जे मुक्षब्दों नी चुटी पड़े छे, यया पच्छी सब्दा आपेलों छे न आपनोती, न आपनोती छे यहां, संदी चुटी पड़े छे, न आपनोती, न छेले जे सब्द शलोक पूर्ण थाए तियां छे, गती म, प्लस आत्मन परबर छे आपनोती विक्रियां, ताम बजे सदा प्राग नों यही चेत गती मात्मन त्रूती नाम, पासांतर छे, त्रूती एटले के धिरज, धिरज एटले, यहां एटले के जे, जेना द्वारा धिरज एटले, जे सुखे दुखे, सुखमा अने दुखमा, न आपनोती विक्रियां विक्रियांनो अर्थनियां थाए, विकार रथवातो विक्रूती, न आपनोती एटले के मेडवतो नथी, के प्राप्त करतो नथी दिरजवान मानस छे तिये सुखमा वाय के दुखमा वाय मनमा इना कोईपन प्रकार नो विकार छे मेडवतो न थी प्राप्त करतो न थी ताम भजेज सदा प्रागनो य इच्छेद गतीम आत्मन असांतर छे प्रागन प्रागन एटले के बुद्धी साडी मानस यह प्राग्न जे बुद्धी शाली मानस के जे बुद्धी शाली पुरूस गती आत्मन अत्मन एडले के पुतानी स्वव विकास ने गती मितले यह प्रगती गती नोर्थ थै प्रगती के विकास जे बुद्धी शाली मानस पुतानी प्रगती ने इच्छे द यह प्रगती आत्मन एच्छे आत्मन एच्छा राखे ताम सदा पजेत तेने सदा एडले के हम्मेसा तेने हम्मेसा तेनु भजेतो एडले के सेवन करवू अथवातो स्विकारवू अथवातो अपनावे खरेखर बुद्धी साली मानस छे एडले सुखनी परिस्तिती वय के दुखनी परिस्तिती एना मनमा कोईपन प्रकार नो विकार प्रई मेडवतो नती के प्राप्त करतो नती एतो बुदिसाडी मानस समेशा पोतानी सफ़डता पोताना विकास ने जीचे चे यहना एनूज पोते शेवन करे चे एले दिरजवान मानस ना गुणो वर्ष छे ए सुखमा के दुखमा खोटी परिसिती मा कोईपन परिसिती मा विकार मेडवे वगर ए पोतानी सफ़डता के पोताना विकास न माटेज प्रेत निसिल रहे चे आम पन के ने दिरजणा फड मीठा कोईपन कार्या करती वक्ते जे दिरजवान मानस छे खरेखल प्रगती के सफ़डता मेडवे छे उतावडे आम बानों पाके के वाद पन छे लगे उतावडे करेलू कार्या छे ए सफ़डता तुना थी पन दिरजपुर्वक जे व्यक्तियो छे बुद्दीसाडी मानस छे पूतानी सफ़डता मेडविले छे परि थी भासांतर बोलू छू धिरज एतले जे शुकमाके दुखमा न विक्रियाम प्राप्तोती विकार ने प्राप्त करतो नथी अथ्वा तो विक्रूतीने मेडवतो नथी यो प्राग्न यो एटले जे प्राग्न एटले बुद्धी साले मानस जे बुद्धी साले मानस गतीम आत्मन पोतानी प्रगतीने इच्छे द एटले के इच्छे तेने सदा हम्मेशा ता मिलके तेनू भजेत सेवन करवू दिरज एटले जे सुक दुख मा विक्रूतीने प्राप्त करतो नथी जे बुद्धी साड़ी मान स्पोतानी प्रगतीने इच्छे तेने हम्मेशा तेनू सेवन करवू बरबर छे अगर ना स्लोकोची आपड़े अवे पच्छीना नेक्स्ट वीडियो मा जोई सु